हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे चैनल StUdYpOiNt पे। तो हम अपने आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, वन लाइनर क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, रिपीट होता है, तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी ये वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने आज की वीडियो। तो तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था इलेवन नाइन्टी टू में। चंदावर का युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था इलेवन नाइन्टी फोर में। तालीकोट का युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था फिफ्टीन सिक्सटी फाइव में। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स में। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था सेवनटीन फिफ्टी सेवन में। वाडिवास का युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था सेवनटीन सिक्सटी में। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था सेवनटीन सिक्सटी फोर में। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? ये हुआ था एटीन फिफ्टी सेवन में। भारत चीन युद्ध कब हुआ? नाइनटीन सिक्सटी टू में। प्रथम भारत पाक युद्ध कब हुआ? नाइनटीन सिक्सटी फाइव में। द्वितीय भारत पाक युद्ध कब हुआ? नाइनटीन सेवेंटी वन में। द्वितीय पाक युद्ध कब हुआ? नाइनटीन सेवेंटी वन में। गुप्त साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो श्रीगुप्त। गुप्त साम्राज्य का उदय कब हुआ था? तीसरी शताब्दी में। गुप्त साम्राज्य की स्थापना कहाँ हुई थी? कौशाम्बी में। श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी कौन बना? घटोत्कच। घटोत्कच किसका पुत्र था? श्रीगुप्त का। घटोत्कच का उत्तराधिकारी कौन बना? चंद्रगुप्त प्रथम। चंद्रगुप्त प्रथम ने किससे शादी की? कुमार देवी से। कुमार देवी कहाँ की राजकुमारी थी? ये लिच्छवी की राजकुमारी थी। चंद्रगुप्त प्रथम किसकी उप-, किसकी उपाधि धारण की? तो इन्होंने की महाराजा अधिराज की। गुप्त संवत की शुरुआत किसने की थी? चंद्रगुप्त प्रथम ने। चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी कौन बना? समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त किसका पुत्र था? चंद्रगुप्त प्रथम का। समुद्रगुप्त ने आर्यावर्त के कितने शासकों को पराजित किया था? इसने किया था नौ को। दक्षिणावर्त के कितने शासकों को समुद्रगुप्त ने पराजित किया था? तो बारह। भारतीय इतिहासकारों ने समुद्रगुप्त को किस नाम से संबोधित किया? भारत का नेपोलियन। समुद्रगुप्त के दरबारी कवि का नाम क्या था? हरिसेन। हरिसेन ने किसकी रचना की थी? इलाहाबाद प्रशस्ति लेख की। अश्वमेधकर्ता की उपाधि धारण करने वाला राजा का नाम क्या था? समुद्रगुप्त। कविराज के नाम से किस शासक को कहा जाता है? समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त किस भगवान का उपासक था? तो ये था विष्णु भगवान का।
समुद्रगुप्त किस धर्म का उपासक था? ये था हिंदू धर्म का। समुद्रगुप्त के मृत्यु के पश्चात मगध के सिंहासन पर कौन बैठा? रामगुप्त। रामगुप्त किसका पुत्र था? समुद्रगुप्त का। गुप्त वंश का सबसे कमजोर शासक कौन हुआ? तो वो हुआ रामगुप्त। रामगुप्त की हत्या किसने की? चंद्रगुप्त द्वितीय ने। चंद्रगुप्त द्वितीय कौन था? रामगुप्त का छोटा भाई। रामगुप्त के मृत्यु के बाद मगध की गद्दी पर कौन बैठा? चंद्रगुप्त द्वितीय। विक्रमादित्य के नाम से किस शासक को ख्याति मिली? चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त ने दरबार का महान कवि का नाम क्या था? इसके दरबार के महाकवि कालिदास। चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपना पहली राजधानी कहाँ बनाई? तो बनाई पाटलिपुत्र। चंद्रगुप्त द्वितीय की महारानी का नाम क्या था? ध्रुव स्वामिनी। चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी कौन बना? कुमारगुप्त प्रथम। कुमारगुप्त प्रथम का अन्य दूसरा नाम क्या था? महेंद्र आदित्य। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो इसकी स्थापना की कुमारगुप्त ने। कुमारगुप्त का शासन किस लिए प्रसिद्ध था? शांति और समृद्धि के लिए। कुमारगुप्त का उत्तराधिकारी कौन था? स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त ने सौराष्ट्र का गवर्नर किसे बनाया? पर्णदत्त को। गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? भानुगुप्त। गुप्तकाल में ग्राम प्रशासन सबसे डैश इकाई थी, सबसे छोटी इकाई थी। गुप्तकाल में ग्राम सभा के मुखिया को क्या कहा जाता था? ग्रामिक। ग्राम सभा के अन्य सदस्यों को क्या कहा जाता था? महत्तर। ग्राम समूह की छोटी इकाई क्या कहलाती थी? पेट।